हेलो गाईज, तौगिंद उगल में आपका स्वागत है, आज हम बात करेंगे समनापूर लम्ता रेलवे लाइन के बारे में, चलो शुरू करते हैं ये रेलवे प्रोजेक्ट समनापूर से लम्ता तक का है, और इस रेलवे ट्रैक की लेंथ 25 किलो मिटर की है, और ये पहले नेरो गेज रेलवे ट्रैक था, अब इसको ब्रोड गेज में कनवर्ट किया जा रहा है और इस रेलवे ट्रैक का काम अंडर कंशक्शन है, बहुत ही जल्द कंप्लीट हो जाएगा इस 25 किलो मिटर रेलवे लाइन का काम आप लोगों को तो पता ही है कि नेरो गेज रेलवे ट्रैक पर ट्रैन की स्पीड कुछ जादा नहीं होती, आप देख सकते हैं, बहुत ही कम होती है मैं आप लोग को बता देता हूँ कि वैसे तो ये प्रोजेक्ट जबलपूर से गोंदिया जंक्शन तक ब्रोडगेज कंवर्शन का है और कुछ परसेंट तो काम कंप्लीट भी हो चुका है, जैसे कि जबलपूर जंक्शन से नैनपूर जंक्शन तक इलेक्ट्रिफाइड और ब्रोडगेज कंवर्ट कर दी गई है और आगे नैनपूर से लमता तक भी इलेक्टरिफाइड और ब्रोडगेज कंप्लिट हो चुकी है और मैं आप लोग को बता देता हूँ कि जबलपूर से गोंदिया जंक्शन तक इलेक्टरिफाइड का 194.3 करोड रुपे पास किये गये थे इनमें से कुछ का तो काम भी कंप्लिट हो चुका है और ट्रेने भी चलने शुरू हो गई है विद इलेक्टरिक लोकोमोटीव उनमें से जैसे जबलपूर से नैनपूर तक इलेक्टरिफाइड कंप्लिट हो चुकी है विद ब्रोडगेज रेलवे लाइन और अगर हम आगे की बात करें तो समनापूर से बाला गाट होते हुए गोंधिया जंक्षन तक भी विद ब्रोडगेज ट्रैक के साथ तो इन रेलवे ट्रैकों पर भी गुड्स ट्रेंड के साथ इलक्ट्रिक लोकोमोटिव चल रहे हैं अब सिरफ 25 किलोमेटर की रेलवे लाइन बची है जो की समनापूर से लमता तक की है और इसको भी साथ में इलेक्ट्रिफाइज किया जा पर इसको पूरी तरीक से ब्रोडगेज कंवर्ट कर लिया जाएगा रेलवे की तरफ से और अगर किसी ने मेरी छिंदवाड़ा नैनपूर ब्रोडगेज कंवर्शन वीडियो नहीं देखी तो मैंने नीचे डिस्क्रिशन में लिंक और उपर आई बटन में भी आप देख सकते हैं अगर किसी ने नहीं देखी तो प्लीस वहाँ से जुरूर चेक कर लें सो ये थी कुछ इनिफरमेशन समनापूर लमता रेलवे लैन के बारे में ब्रोडगेज कंवर्शन के बारे में वीडियो कैसी लगी? लाइक और कमेंट करके जुरूर बता देना और हाँ आप लोग का फेवे चैनल टॉकिंग दुगल इसे जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक यू